दोस्तों नमस्कार, tv1india के खास बुलेटिन Khabar Din Bhar में आपका बहुत बहुत स्वागत है। कृषि कानूनों को लेकर किसानों ने संसद भवन पर विरोध प्रदर्शन करने की घोषणा की है, जिससे निपटने दिल्ली पुलिस ने संसद भवन के आसपास सुरक्षा बढ़ा दी है। अब से मानसून सत्र के दौरान संसद की सुरक्षा 24 घंटे बरकरार रहेगी। वहीं नई दिल्ली इलाके में किसी भी ट्रैक्टर के प्रवेश को रोकने का आदेश दिया गया है। कल भी दिल्ली पुलिस के अधिकारी दिन भर संसद के आसपास गश्त करते रहे। कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने अपना पद छोड़ने के संकेत दिए। हाल ही में एक वायरल ऑडियो के सामने आने के बाद से ही कर्नाटक में नेतृत्व में परिवर्तन की सुगबुगाहट तेज हो गई है। फिलहाल येदियुरप्पा ने 25 जुलाई को विधायकों को डिनर पर आमंत्रित किया है। एक होटल में होने वाली इस डिनर पार्टी में पद छोड़ने को लेकर चर्चा होने की संभावना है। वहीं नेतृत्व परिवर्तन की अटकलों को लेकर कई संत संगठनों ने आज येदियुरप्पा से मुलाकात की और पद पर बने रहने की अपील की। कांग्रेस के वरिष्ठ नेता सलमान खुर्शीद की पत्नी लुइस खुर्शीद के खिलाफ गैर जमानती वारंट जारी हुआ है। डॉक्टर जाकिर हुसैन मेमोरियल ट्रस्ट द्वारा केंद्रीय अनुदान में प्राप्त इकहत्तर लाख रुपए से अधिक की हेराफेरी के मामले में एक स्थानीय अदालत ने यह वारंट जारी किया है। मार्च 2010 में ट्रस्ट को यूपी के 17 जिलों में विकलांग व्यक्तियों के बीच व्हीलचेयर, ट्राईसाइकिल और श्रवण यंत्र के वितरण के लिए केंद्र सरकार से इकहत्तर लाख पचास हजार रुपए का अनुदान प्राप्त हुआ था, जिसमें घोटाले का आरोप लगा है। मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के आठ विधायकों ने बीजेपी में शामिल होने की तैयारी कर ली है। एक दिन पहले कांग्रेस प्रदेशाध्यक्ष गोविंद दास कोंथौजम ने अपने पद से इस्तीफा दे दिया था। कोंथौजम विष्णुपुर विधानसभा क्षेत्र से लगातार छह बार कांग्रेस विधायक और एमपीसीसी के कांग्रेस विधायक दल के मुख्य सचेतक रह चुके हैं। मणिपुर में अगले साल विधानसभा चुनाव होने वाले हैं, उससे पहले कांग्रेस में बड़े बिखराव के संकेत मिल रहे हैं। केंद्रीय रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने आज लखनऊ के हजरतगंज मल्टी लेवल पार्किंग के बाहर लगाई गई प्रदेश के पूर्व मंत्री और बिहार और मध्य प्रदेश के राज्यपाल रहे स्वर्गीय लालजी टंडन की प्रतिमा का लोकार्पण किया। कांस्य की यह प्रतिमा साढ़े बारह फुट ऊंची है। इस मौके पर मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ, उप मुख्यमंत्री डॉक्टर दिनेश शर्मा, महापौर संयुक्ता भाटिया समेत कई लोग मौजूद थे। इस कार्यक्रम में सिर्फ 200 लोगों को आमंत्रित किया गया था। नवजोत सिंह सिद्धू ने आज पंजाब में शक्ति प्रदर्शन किया। मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह से तकरार के बीच सिद्धू लगातार अपनी सक्रियता दिखा रहे हैं। अब उन्हें कांग्रेस के बासठ विधायकों का भी समर्थन मिल गया है। आज विधायकों ने पंजाब कांग्रेस के नवनियुक्त प्रदेशाध्यक्ष सिद्धू के आवास पर जाकर मुलाकात की। विधायक प्रगट सिंह ने कहा कि नवजोत सिंह सिद्धू के कारण कांग्रेस पंजाब में आसानी से चुनाव जीत सकती है। वहीं सीएम के कामकाज पर भी सवाल उठाए।
महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के सलाहकार अजय मेहता पर IT विभाग की तिरछी नजर पड़ गई है। आयकर विभाग अजय मेहता के नरीमन पॉइंट वाले फ्लैट से जुड़ी डील पर बेनामी संपत्ति के तहत जांच कर रहा है। मेहता को महारेरा का अध्यक्ष नियुक्त किया गया था। जांच में खुलासा हुआ है कि मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के सलाहकार ने अनामित्रा प्रॉपर्टीज प्राइवेट लिमिटेड नाम की जिस कंपनी से फ्लैट खरीदा था वह एक शेल कंपनी है। अश्लील फिल्म मेकिंग मामले में गिरफ्तार अभिनेत्री शिल्पा शेट्टी के पति राज कुंद्रा को 23 जुलाई तक पुलिस ने हिरासत में रखा है। मुंबई के संयुक्त पुलिस आयुक्त अपराध मिलिंद भारंबे ने जांच और पूछताछ के हवाले से खुलासा किया कि राज कुंद्रा पोर्न फिल्में बनाकर ऐप्स पर डाउनलोड कराते थे। फरवरी 2021 में क्राइम ब्रांच ने पोर्नोग्राफी फिल्म के सिलसिले में एक मामला भी दर्ज किया था। इस मामले में अब तक कुल 9 आरोपियों को गिरफ्तार किया जा चुका है। राज कुंद्रा की वियान कंपनी का टाई अप लंदन में केंद्रीन कंपनी से है। यूपी के पूर्व सीएम और अयोध्या के श्रीराम मंदिर आंदोलन में प्रमुख भूमिका निभाने वाले कल्याण सिंह की हालत गंभीर है। फिलहाल उन्हें लाइफ सपोर्ट सिस्टम पर रखा गया है। दो दिनों में उनसे यूपी के राज्यपाल आनंदीबेन पटेल और रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह समेत कई बीजेपी नेता मिल चुके हैं। बीमार हालत में भी कल्याण सिंह ने हाथ उठाकर उन्हें जय श्री राम के नारे के साथ अभिवादन किया। 4 जुलाई को उन्हें लखनऊ के संजय गांधी अस्पताल में भर्ती कराया गया था। बंगाल के मुख्यमंत्री ममता बनर्जी ने आज शहीद दिवस मनाया। पार्टी गठन के बाद टीएमसी हर साल 21 जुलाई को शहीद दिवस मनाती है। ममता बनर्जी ने कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए कहा कि जब तक मोदी सरकार को सत्ता से नहीं हटा देते तब तक खेला होता रहेगा। असल में ममता बनर्जी के नेतृत्व लोकसभा चुनाव पर है। बंगाल में जीत के बाद ममता प्रधानमंत्री की रेस में उतरना चाहती हैं। आज देश भर में बकरीद यानी ईद उल अजहा का पर्व मनाया गया। राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री ने बकरी ईद पर बधाई दी है। वहीं महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने भी मुस्लिम बांधवों को बकरीद की शुभकामना दी है। गौरतलब है कि कोरोना लॉकडाउन के कारण बकरीद पर मस्जिदों में भीड़ लगाने और पर्व मनाने को लेकर कई पाबंदियां जारी की गई थी। आज का बुलेटिन Khabar Din Bhar में मेरे साथ इतना ही। दीजिए हमें इजाजत, लेकिन नई मुंबई मुंबई समेत देश दुनिया की ताजा तरीन खबरों के लिए देखते रहिए tv1india live। नमस्कार।
लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए tv1india live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।